तो आज की पाइथन की क्लास में हम लोग स्ट्रिंग्स के बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने वैसे तो लास्ट क्लास में आपको स्ट्रिंग के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया दे ही दिया था कि स्ट्रिंग्स कैसे स्टोर करता है वैल्यूज और साथ ही साथ स्ट्रिंग के अंतर्गत आप लोग स्लाइसिंग कैसे करते हैं। एक बार थोड़ा सा रिव्यू देख लेते हैं। तो हम लोग आज की क्लास में देखते हैं स्ट्रिंग्स किस तरीके से काम करता है। स्ट्रिंग्स में अगर आप कोई शब्द डालते हैं तो बेसिकली वो शब्द डबल इन्वर्टेड कॉमा या सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में डालना होता है। और क्या वो तीन इन्वर्टेड कॉमा ले लेता है? हाँ, वो थ्री इन्वर्टेड कॉमा भी ले लेता है। तो अब हम लोग देखते हैं कि स्ट्रिंग्स को प्रिंट कैसे किया जाता है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। आइडियली ओपन करते हैं बच्चों। आइडियली में आपके पास सिंपल सा एक ऑप्शन है। आप लोग यहाँ पे लिखिए प्रिंट और यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिख दीजिए आईसीई। देखिए आईसीई प्रिंट हो गया। अगर आप लोग सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिखेंगे तो भी प्रिंट हो जाएगा। देखिए इस तरीके से। तो स्ट्रिंग को आप लोग डबल इन्वर्टेड, सिंगल या ट्रिपल इन्वर्टेड कॉमा में डिक्लेयर कर सकते हैं। <coughs> पहली चीज तो ये है। स्ट्रिंग को वेरिएबल बना के भी डिक्लेयर कर सकते हैं। अभी तो हम सीधा सीधा प्रिंट कर रहे हैं। क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं? अब इस समय ए के अंदर क्या स्टोर हो रहा है? ए के अंदर हम लोगों का स्ट्रिंग स्टोर हो रहा है। ए एक वेरिएबल है, उसके अंदर स्ट्रिंग उसकी वैल्यू है आईसी। और अगर मैं अब लिखता हूं प्रिंट ए तो क्या प्रिंट हो जाएगा? हो जाएगा। तो आप लोग वैरी भाई जैसे ए की वैल्यू टेन लिखते थे वैसे ही ए के अंदर अब आप स्ट्रिंग को भी स्टोर कर सकते हैं। आप स्ट्रिंग मल्टी लाइंस भी रख सकते हैं। मल्टी लाइंस का मतलब मैंने आपको बताया था कि आप एक साथ इस तरीके से भी स्टोर करके रख सकते हैं। जैसे ये तीन इन्वर्टेड कॉमा है, ए के अंदर ये डाल दिया और अब मैंने कहा प्रिंट करो ए, तो पूरा पूरा प्रिंट हो जाएगा। क्लियर हुआ सभी को? अब देखिए आगे, मैंने एक चीज और आपको बताई थी इसमें कि आप लोग अपने स्ट्रिंग्स को एरे फॉर्म में भी रख सकते हैं। एरे फॉर्म का मतलब एक बार फिर से देख लीजिए। मान लीजिए कि आपके पास एक शब्द लिखा हुआ है हेलो और उसको आप लोग पूरा प्रिंट कर रहे हैं। बेसिकली हेलो ऐसे नहीं प्रिंट होता, इसके जो हर अक्षर हैं सारे अक्षर अलग-अलग आप लोगों के लिखे जाएंगे। जैसे ये इस तरीके से डब्बा बना लीजिए, एक में डाल दीजिए एच एल एल ओ और इसकी वैल्यू ए है। तो आप जब ए को सेव करते हो, जैसे यहां पर मैंने ए इक्वल टू आई सी लिखा, वैसे ही अगर ए के अंदर मैं हेलो को सेव करूंगा तो बेसिकली हेलो के अंतर्गत सारे अल्फाबेट्स अलग-अलग सेव होते हैं। ये जो लोकेशन है इसको हम लोग कहते हैं कि ये ए का जीरो है, इसे इंडेक्स नंबर कहा गया है। ये वाला कौन सा है? ए वन है। ये वाला ए टू है, ये ए थ्री है और ये ए फोर है। क्लियर हुआ सभी को? तो इस तरीके से हमारे पास अलग अलग स्लाइसिंग है। अब अगर आप लोग सीधा सीधा प्रिंट कराना चाहते हैं, पहले मैं ए के अंदर हेलो डाल देता हूँ। देखिए ए के अंदर हेलो स्टोर हो गया। अब मैंने अगर आपसे कहा कि प्रिंट करो और यहाँ ए और ब्रैकेट में मैंने लिख दिया टू, तो ए टू में क्या स्टोर है? एल, तो एल प्रिंट हो गया। तो याद आ रहा है कुछ? तो इस तरीके से हम लोग अलग अलग स्लाइसिंग में डाल सकते हैं। आप लोग मुझे बताइए वो कौन सा फंक्शन था या प्रोग्राम था या <laughs> फंक्शन था जिससे कि ए के अंदर कितने अल्फाबेट्स हैं वो गिन के बता देता था, लेंथ। तो आपको यहाँ पे लिखना होता था प्रिंट और फिर लिखना होता था एल ई एन और ब्रैकेट में आपने ए लिख दिया। तो आप देखेंगे लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग यानी एल की वैल्यू आ, ए की वैल्यू आ गई। ए के अंदर कितने स्टोर हैं? पाँच। क्लियर हो गया? तो इस तरीके से हम लोग अपना लेंथ स्टोर करके रख सकते थे। खैर इसके साथ साथ फिर मैंने आपको थोड़ा सा स्लाइसिंग भी बता दिया था। स्लाइसिंग का मतलब होता है कि हम लोग कई सारे अल्फाबेट्स अगर स्टोर कर रहे हैं तो उसका कुछ पार्ट हम लोग काट के अलग भी कर सकते हैं। कैसे? जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमने लिखा है बी के अंदर ये है, ठीक, पूरा एक सेंटेंस बना दिया है छोटा सा, और फिर मैंने कहा कि प्रिंट करो बी की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, टू रेशियो फाइव। तो बता सकते हैं ये आपका कहाँ से कहाँ तक प्रिंट करने वाला है? टू, इंडेक्स टू से शुरू करेगा। तो आपके पास टू नंबर कौन सा है? ये तो जीरो है, ये वन है और ये टू है, और इसमें आखिरी तक नहीं जाता, एक छोड़ देता है। <laughs> तो टू से लेके फोर तक का प्रिंट कर देगा और आपके उसमें देखिए आंसर आ गया एल एल ओ। ठीक, इसी तरीके से मैंने आपको एक और बताया था कि प्रिंट कर दो अगर ये, तो बताइए इसमें आगे कोई भी अल्फाबेट्स नहीं लिखा है, तो ये कहाँ से प्रिंट करेगा? बिल्कुल सही, स्टार्टिंग से प्रिंट करेगा। और इसीलिए आप लोगों को ये सारे अल्फाबेट्स अगर मैं यहाँ से शो करूँ तो ये देखिए ऐसे प्रिंट होकर दिखेंगे। एक चीज और ध्यान रखिएगा, आप लोगों के जो भी नंबर्स होते हैं इंडेक्सेस में, ये लेफ्ट से राइट अगर दिखाते हैं तो आप लोगों के नॉर्मल इंडेक्सिंग रहती है, लेकिन अगर मैं आप लोगों को राइट से दिखाऊं तो ये नेगेटिव इंडेक्सिंग शो करता है। नेगेटिव इंडेक्सिंग का मतलब हो गया ऐसा, जैसे यहाँ पे कोई नंबर डाला हुआ है, ये आपको दिख रहा होगा ये नंबर है, और यहाँ पर मैंने कोई डेटा सेव करने के लिए डाला हुआ है। तो ये 11 की पोजीशन इस समय देखा जाए तो ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री। और अगर मैं राइट से देखूँ तो ये वाली पोजीशन कौन सी है? Minus one, minus two, minus three. यानी कि अगर आप लोग ए ज़ीरो प्रिंट करेंगे या ए माइनस टेन प्रिंट करेंगे, दोनों में आंसर क्या आएगा? इलेवन। ठीक, तो आप लोग इधर से उधर और उधर से इधर दोनों ही फॉर्मेट में इंडेक्सिंग कर सकते हैं। एक नेगेटिव इंडेक्सिंग कहलाती है। तो ये तो बात हो गई बच्चों जो लास्ट टॉपिक्स हम लोगों ने पढ़े थे। <clears throat> अब चलिए हम लोग देखते हैं अगले टॉपिक को जो कि हमारे पास नेक्स्ट है। अगला टॉपिक है हमारे पास जिसमें हम लोग दो स्ट्रिंग्स को मिला देंगे और इस मिला देने वाली चीज को हम लोग कहते हैं कॉनकैटिनेट। तो कॉनकैटिनेट का मतलब होता है दो स्ट्रिंग्स मिला देना। कैसे? ए की वैल्यू हम लोगों ने लिख दी है हेलो और बी की वैल्यू हम लोगों ने लिख दी है वर्ल्ड। क्लियर हो गया? सी की वैल्यू कर दी ए प्लस बी। अब यहाँ पर प्लस जो है स्ट्रिंग के केस में एडिशन ऑपरेटर नहीं है। यहाँ पर अगर स्ट्रिंग चल रहा है तो यहाँ पर प्लस जो है वो काम करेगा दो स्ट्रिंग को कॉनकैटिनेट करने का। और अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट सी तो आप पाएँगे, देखिए ये लिख गया। <coughs> तो सभी को क्लियर हो गया? तो कॉनकैटिनेट फंक्शंस इस तरीके से काम करता है। थोड़ा सा कोई दिमाग लगाए, हेलो वर्ल्ड के बीच में एक स्पेस भी देना है, तो हम लोग यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं कि सी जो है वो लिखे ए, उसके बाद प्लस बी लिखते हैं, इन दोनों के बीच में एक प्लस और जोड़ दिया जाए और यहाँ पर एक स्पेस दे दी जाए। समझ आया? तो ए स्पेस, अब तीन चीजें ऐड हो रही हैं, ए भी ऐड हो रहा है, स्पेस भी ऐड हो रहा है और प्लस भी ऐड हो रहा है। और अगर मैं सी को प्रिंट करूँ तो देखिए आपके स्क्रीन पर आएगा हेलो वर्ल्ड। और वो तो फिर एक अलग ही कंसेप्ट हो गया कि आपने स्ट्रिंग के पहले यहाँ पे अगर आपने लगा दिया है तो भी पॉसिबल हो जाएगा, <clears throat> लेकिन वो खाली एक डाल दिया ना, नॉर्मली लोग स्पेस क्यों डालेंगे अपनी तरफ से। तो यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया कॉनकैटिनेट क्या होता है। तो बच्चों ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट थी, ये क्वेश्चंस आ जाते हैं कि इसका आउटपुट बताइए क्या आएगा। अगला जो मैंने बताने जा रहा हूँ स्केप कैरेक्टर, ये तो मान के चलिए कि हर साल आता ही आता है और ये कहलाता है स्केप कैरेक्टर।
स्केप कैरेक्टर क्या होता है? जब कभी आप लोगों को कोई चीज ऐसी प्रिंट करनी पड़ जाए जो कि डबल इन्वर्टेड कॉमा या इस तरीके से हो, तो आप उसे प्रिंट ही नहीं कर सकते, क्योंकि वो तो डबल इन्वर्टेड कॉमा स्ट्रिंग को शो करने के लिए लिखा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे कहूँ कि आप लोग इसको प्रिंट करो, ये रहा, we are so called Vikings, और वाइकिंग्स में देखो डबल इन्वर्टेड कॉमा है, हम चाहते हैं ऐसा प्रिंट हो, तो ये डबल इन्वर्टेड कॉमा तो स्ट्रिंग को बनाने के लिए होता है, और ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में वो कंफ्यूज हो जाएगा। मतलब कभी कभार ऐसा भी तो होता है, हेलो वर्ल्ड को ही डबल अभी हम प्रिंट कर रहे हैं तो hello world double inverted comma में थोड़ी प्रिंट हो रहा है, वो तो नॉर्मल प्रिंट हो रहा है। हम चाहते हैं आउटपुट में डबल इन्वर्टेड कॉमा आए, तो जैसे ही मैं इसे एंटर करूँगा तो देखो इसने दिखा दिया सिंटेक्स एरर है ये, उसके लिए ये डबल इन्वर्टेड कॉमा आप यूज नहीं कर सकते अपने सेंटेंसेस में। तो अब कैसे करेंगे, तो उस केस में हम लोगों को स्केप कैरेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और ये सवाल आपसे पूछा जाता है, हजारों बार आए हैं, मतलब कि इस तरह की चीजें कि स्पेस कैरेक्टर कौन सा है। चार ऑप्शन होंगे, सही जवाब है ये है स्पेस कैरेक्टर। इस सिंबल को हम लोग स्केप कैरेक्टर कहते हैं। तो हम लोग बजाय उसको इस तरह के ना प्रिंट करते हुए हम लोग सीधा सीधा ऐसे प्रिंट करें। हम लोग लिखेंगे टेक्स्ट, और जहाँ डबल इन्वर्टेड कॉमा लगना है उसके आगे ये साइन लगा देंगे। तो बजाय इसको, यानी कि आप लोग डबल इन्वर्टेड कॉमा की जगह आप लोग रिप्लेस कर दो इससे, आया समझ में? तो इस चीज को इससे रिप्लेस कर दोगे। अब अगर मैं प्रिंट करूँगा तो देखिएगा आउटपुट में डबल इन्वर्टेड कॉमा प्रिंट होगा। ठीक, अब मैंने लिखा प्रिंट और लिख दिया टेक्स्ट, आ गया ना डबल इन्वर्टेड कॉमा। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्केप कैरेक्टर्स। और, और भी कई सारे स्केप कैरेक्टर्स होते हैं। इन स्केप कैरेक्टर्स को बच्चों मैं आप लोगों को एक साथ शो कर रहा हूं, तो आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट्स ले लीजिएगा। ठीक, हाँ, तो ये मैं आपको एक स्केप कैरेक्टर्स की लिस्ट दे रहा हूं। सबसे पहले सिंगल इन्वर्टेड कॉमा आपको बता ही दिया मैंने। ठीक, बैकस्लैश कभी कभार होता है, बैकस्लैश लगाना पड़ रहा है, नई लाइन लेनी है, कार्टेज रिटर्न करना है, टैब है, बैकस्पेस है, फॉर्म फीड है, ऑक्टल वैल्यू प्रिंट करनी है और हेक्सा वैल्यू प्रिंट करनी है। ये क्वेश्चन हमेशा आया है।
अब सिंगल इन्वर्टर कॉमा लगाना है तो ये आप समझ गए होंगे कि उस वाले में यहाँ पे जो जैसे डबल लगाया था वहाँ सिंगल लगा देंगे यहाँ पर। और अगर आपको बैक स्लैश करना है, एक पीछे वाला मिटाना है तो ये लगा दीजिए। स्लैश एन कर देंगे तो न्यू लाइन आ जाएगी। तो अगर हम लोग इसी में स्लैश एन कर देते हैं, इसको हटा देते हैं, ये लगा देते हैं, और अब मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ टीएक्सटी, तो आपको दिखा यहाँ से एक नई लाइन आ गई, यहाँ पर भी लगाया तो यहाँ से भी एक नई लाइन आ गई। तो जहाँ पर ये लिखा था वहाँ से उसने एक नई लाइन पैदा कर दी। क्लियर हुआ सभी को? तो ये हैं बच्चों सारे स्केप कैरेक्टर्स। तो स्ट्रिंग्स में इसका ध्यान रखिएगा, ये आपके काम की चीज है स्केप कैरेक्टर्स। इसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट है हमारे पास कुछ छोटे-छोटे फंक्शंस जो कि आपको स्ट्रिंग में यूज करने होंगे। तो मैं कुछ फंक्शंस जल्दी-जल्दी सॉल्व कर देता हूँ, आप लोग इसको एक कॉपी पे नोट करते चलिए ताकि आप लोगों को आसानी हो सारे फंक्शंस कौन-कौन से यूज होते हैं। एक एक लाइन में आपको सब समझ आने शुरू हो जाएँगे। ठीक, तो सबसे पहला हम लोग एक नई फाइल बना लेते हैं यहाँ से, तो उससे आसानी होगी। तो मैंने नई फाइल ले ली और इस नई फाइल में मैंने यहाँ पर एक टेक्स्ट सेव कर दिया, एक लिख दिया, ये डाल दिया hello and welcome to my world. अब यहाँ लिखा है एक्स इक्वल टू और यहाँ पर पहला टीएक्सटी, टीएक्सटी ऊपर वाली वैल्यू ले लेगा, और पहला हम लोगों ने इधर पे एक फंक्शन डाल दिया जो स्ट्रिंग फंक्शन है, स्ट्रिंग पर आधारित है और उसका नाम है कैपिटलाइज्ड, ये रहा, और उसके बाद ये ब्रैकेट लगा दिया और अब मैंने प्रिंट कर दिया एक्स। अब ये आपके सामने याद रखना, आप लोगों से पूछा जाता है कि कैपिटलाइज ये इनमें से कौन सा फंक्शन है जो अक्षरों को बड़ा कर देता है। इसको मैं सेव कर देता हूँ और यहाँ स्ट्रिंग फंक्शंस के नाम से सेव कर देता हूँ, स्ट्रिंग में इस्तेमाल होने वाले फंक्शंस, और इसको रन कराते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला शब्द जो है वो कैपिटलाइज्ड हो गया, आपको दिखाई दे रहा होगा एच कैपिटलाइज हो गया जबकि एच यहाँ पर स्मॉल था। ठीक, आपको याद है मैंने एक फॉर्मूला इसी बीच पहले स्ट्रिंग में बताया था जिससे वो पूरा कैपिटल कर दे रहा था, अपर था वो, ध्यान रखना इसमें बस मैं अपर कर दूँगा तो पूरा कैपिटलाइज्ड हो जाएगा। ठीक, तो इस चीज का भी ध्यान रखिएगा, ये इसी तरीके से काम करता है। लाइए अपर वाला भी एक बार करके दिखा देते हैं। तो बस इसमें कुछ खास नहीं चेंज करना, यहाँ पे चेंज कर देना अपर, और अब मैं इसे रन कराऊँगा तो देखिए सारा अपर हो गया।
क्लियर हुआ? अब इस तरीके से हमारे पास छोटे छोटे कई सारे हैं, एक एक करके देख लीजिए, उससे आपको काफी कुछ आइडिया लग जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास एक और अच्छा फंक्शन है जिसको हम लोग कहते हैं is alpha numeric, is digit. <coughs> इस वाले जो वर्ड आ जाए तो समझ जाना चेक करने के लिए। <clears throat> तो यहाँ पर हमने एक छोटा सा और चेंज किया, इधर लगा दिया इज लोअर। इज लोअर लिखकर मैंने एंटर किया तो वो खुद ही रन करेंगे और आपके स्क्रीन पर दिखा रहा है ट्रू। इसका मतलब बच्चों ये होता है कि जितना लिखा है ये सब स्मॉल लेटर में है। मैं इसमें कुछ चीजें कैपिटल कर देता हूं, कोई भी एक अक्षर, और अब मैं रन कराऊंगा तो देखिए क्या लिख कर आ गया। क्यों? क्योंकि ये कंडीशन गलत हो गई ना, लोअर तो है ही नहीं। तो इस लोअर बेसिकली करता क्या है, चेक करता है कि आप लोगों का ये लिखा हुआ स्मॉल लेटर्स में है या कैपिटल लेटर्स में है। इसी तरीके से इसी में चेंज कर दिया और यहाँ डाल दिया इज न्यूमरिक, न्यूमरिक, और अब मैं इसको रन कराऊंगा तो आपके स्क्रीन पर देखिए फॉल्स आ गया। क्यों? क्योंकि ये तो न्यूमरिक है ही नहीं, इसीलिए। हाँ, अगर मैं यहाँ नंबर्स डाल देता कोई, जैसे ये, और अब मैं रन कराता तो आपके स्क्रीन पर देखिए ट्रू आ जाता। क्लियर हुआ सभी को? इसी तरीके से न्यूमरिक हो गया, आपके सामने है अपर, इज अपर एक है अपर सिर्फ, अपर सिर्फ कैपिटलाइज में कर देता है, और एक है इज अपर। इज अपर क्या है, बताएगा कि ये कैपिटलाइज है कि नहीं है, ठीक। और मैंने रन किया तो बता रहा है हाँ ये कैपिटलाइज्ड है, ट्रू है। एक और होता है <coughs> जिसका नाम है alpha numeric. Alpha numeric basically ये चेक करता है कि आपने जो वैल्यूज डाली है वो अल्फाबेट्स और नंबर्स में कंबाइन तो नहीं है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये और इसके आगे मैं लिख देता हूँ कोई नंबर, तो देखिए अल्फाबेट्स भी आ गए और नंबरिक भी आ गए। तो अल्फ अगर मैं डिजिट लिखता तो डिजिट पे फॉल्स हो जाता, अगर मैं चेक करता कि ये स्ट्रिंग है कि नहीं है या लोअर है या, तो उसमें भी फॉल्स, इसमें ये दोनों है कि नहीं है। तो अब मैं इसे रन कराऊंगा तो दिखाएगा ट्रू, यानी कि ये जो लिखा हुआ है ये आप लोगों का अल्फा न्यूमरिक कैरेक्टर्स है। अल्फा न्यूमरिक का मतलब समझ आ गया सभी को, अल्फाबेट्स भी है और नंबर्स भी है।
तो बच्चों ये आपके स्ट्रिंग्स के अलग अलग सारे स्ट्रिंग्स थे जो आप लोगों को यूज करने होते हैं। इसे हम लोग स्ट्रिंग मेथड्स या स्ट्रिंग फंक्शंस कहते हैं और ये काम आते हैं। <coughs> काम इन द सेंस ये आप लोगों के एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आए हुए हैं, तो आप लोग इसका ध्यान रखिएगा। तो स्ट्रिंग का टॉपिक्स यहाँ से खत्म होता है हमारा, और नेक्स्ट टॉपिक्स जो आपका अब जो शुरुआती टॉपिक्स बचा था उसको अब हम लोग कवर करने जा रहे हैं। <clears throat> तो नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को पढ़ने को मिलने वाला है, मैं दिखा देता हूँ कौन सा नेक्स्ट टॉपिक्स जो हम लोग खत्म करेंगे। वो शुरुआती मैंने एक टॉपिक शुरू का फ्लो चार्ट आपका छोड़ दिया था, तो वो टॉपिक्स अब हम लोग उठा लेंगे, तो आपका शुरुआती टॉपिक्स जो छूट गया था वो कवर हो जाएगा। मैं दिखा देता हूँ कौन सा है, अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा है वो देख लीजिए। <clears throat> तो अब हम लोग पढ़ रहे हैं पाइथन, और ये रहा हमारा पाइथन का मॉड्यूल। <clears throat> तो अभी जो आप लोगों ने बच्चों पढ़ा वो ये था, आप लोगों को ध्यान हो यही टॉपिक तो अभी हमने फिनिश किया है, ठीक। तो ये टॉपिक्स हम लोगों का हो गया। इसके पहले ये वाला हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। इनबिल्ट डेटा टाइप थ्योरी होती है जिसमें इंटीजर, रियल, बूलियन जैसे जैसे हम पढ़ेंगे वो समझ आ जाएगा। कांस्टेंट, कमेंट्स, ये सारी चीजें हम लोग बता चुके हैं। तो ये टॉपिक्स अभी हमारा खत्म होने वाला है। एक इनपुट कैसे करते हैं वो आपको एक बता देंगे, फिर कुछ सिंपल प्रोग्राम्स हम लोग पाइथन के सॉल्व करेंगे। इस टॉपिक के साथ साथ आप लोगों को अब नेक्स्ट टॉपिक जो ये छोड़ा था ये खत्म कराएंगे। Algorithm, flow chart, programming language, testing, debugging, ये सब क्या होता है। तो नेक्स्ट क्लास में हमारे जो मॉड्यूल शुरुआत वाले थ्योरी वाले थे वो, इसको पहले इसलिए नहीं पढ़ाते बच्चों क्योंकि थ्योरी अगर शुरू से पढ़ाएंगे ना तो बोर हो जाओगे आप। अब आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया पाइथन काम कैसे करता है, अब थ्योरी में आपका दिमाग ज्यादा चलेगा। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्लास में अब हम लोग इसी को फिनिश करेंगे। Good bye, take care.